आई अरे मोदी ने तो हदी कर दिया है जार और अरे डिक्टेटर इनसान है यार ठोड़ना परिशान करके रख दिया है मोदी ने नमस्ते गुरू एकदम सच बात कही है आपने ये मोदी ने परिशान कर दिया है और पीम का काम क्या होता है मौन होकर बैठे रहना और ज्यादा से ज्यादा कुछ फाइले साइन करनी होती है और मैं कहता हूँ कुछ करना ही है तो गोटाला करो कौन मना कर रहा है अरे यार पांच साल मिले जैसे तैसे उससे कहां ये गरीबों के बैंक खाते खोलने में वेस्ट करे उससे अच्छा अपने खाते ना भर ले क्या बोलते हो और मोदी एक नंबर का ताना शाह है डिक्टेटर अरे बड़े बड़े फैसले अपने दम पे ले लिए अरे किसी के कंदे पर बंदूग तो रखनी थी नोट बंदी काला बजारी पर रोक सर्जिकल स्ट्राइक अरे भाबरे अरे कितने रिस्की फैसले लिए था यार सच में सुसाइड जैसे और पता है कि भाई खतम हो जाएगा अगर सिस्टम ने सपोर्ट नहीं दिया तो पर नहीं भाई तो भाई है ना क्या जरूर है ते सुबह पांच बजे उटकर काम पे लगने के हैं अरे लोगों की आदत भी गड़ रही है उनका इसा भीए वियर देखके एक तो पूरे साल में एक भी छुटी नहीं लेता और दिवाली में कहा जाता है पता है बॉर्डर पे जवानों से मिलने ये पी ए मोदी एकदम बेकार है मेडिया वालों को कॉक्टेल पार्टी नहीं देता रिपोटर को फॉरें ट्रिप पर नहीं ले जाता अरे यहां तक कि आदमी को फैमिली के कोई वैल्यू ही नहीं है इनके एक भी फैमिली मेंबर को फ्लाट नहीं जमीन नहीं फॉरें की ट्रिप नहीं अरे मोदी जी कुछ तो शरम करो कुछ तो शरम करो आपने तो दुनिया में देश का नाम कर लिया लेकिन सुना है कि उनके भाईयों के बच्चों ने अब तक प्लेन नहीं देखा अंदर से अरे भाई आप तो रिपोटर लग रहे हैं अरे ज़रा समझाईए इन सब को ज़रा समझाईए कि भाई गरीब के घर में गैस पहुचा के और पैसे वालों के घर से गैस की सबसेड़ी बंद करवा के वोट नहीं मिलते अरे वोट के लिए तो जिगर चाहिए जिगर जात बात करनी पड़ती है वोट बैंक बनानी पड़ती है और यह मेकेन इंडिया और स्टैंडप इंडिया से क्या होने वाला है कुछ नहीं और तुम लोग मुफ्त की रेवडिया बाटते रो बस आई नहीं चाहिए हमें स्वच्छ इंडिया नहीं चाहिए हमें न्यू इंडिया हमारा ओल्ड इंडिया ही बराबर है एक डम अपनी अपनी जेबे भरो सडकों पर गंदगी करो और घर रखो चका चक सच में ऐसा पीम तो इंडिया में आया ही नहीं सही कहा है मैंने बैए यार ऐसा पीम तो सच में कभी नहीं आया इंडिया में किसी को इंट्रेस्ट ही नहीं लालू प्रसाद यादव को उनके ब सब्सक्राइब करने में लगे हैं सोनिया जी को राहूल को सट करना है अरे पर यह तो सोचो कि इस देश को सट करना में किसको इंट्रेस्ट है अगर आज मोधी फेल हुआ ना, तो अगले सो सालों तक कोई प्राइम मिनिस्टर करप्शन के सामने लड़ने की हिम्मत ही नहीं करेगा सिर्फ दो हाथ जोड़ेगा और तौबा करेगा फिर बस करते रहना, मेरा भारत महान, मेरा भारत सर, सर मुझे आपका नमबर दोना, मैं इस पर स्टोरी करूँगा, सर आपका नाम मैं हूँ विकास, सेव कर लेना अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीस सब्सक्राइब कर लें, शेयर करें, कमेंट करें